अपर्णा क्या बना रही है तुम आज?
मटर पनीर।
मटर पनीर बना रही हो? अच्छा अच्छा। चलो मैं भी हेल्प करा रही हूँ थोड़ा देर में। बाकी तुम कर लो तब तक।
नमस्कार आज मैं आई हूँ अपनी देवरानी के घर अयोध्या में। तो वो हमें लंच में मटर पनीर बना रही है हमारे लिए। तो देखते हैं वो किस तरह से बना रही है। तो उसके लिए उसने प्याज और लहसुन, अदरक ये सब लिया था और सूखे मसाले में लिया है पोस्ता दाना, जावित्री, चाय बड़ी इलायची, छोटी इलायची, तेज़ पत्ता और दालचीनी और साथ में थोड़ा काली मिर्च और थोड़ा सा जीरा भी। और सबसे पहले उसने क्या किया है, तेल कढ़ाई में ते, तेल लिया है मस्टर्ड ऑयल और उसमें पहले जो प्याज को बड़े पीसेस में प्याज काटे थे वो प्याज सौटे करे हैं। तो हम उसने करीब चार बड़े प्याज लिए थे मीडियम साइज़ के जिसमें से दो को हमने बड़ा टुकड़े में कट किया जिसको हम अभी फ्राई कर और दो को हम फाइनली चॉप किया है जो हम उसको बाद में यूज़ करेंगे। और प्याज और लहसुन हरी मिर्च, अदरक, ये सब उसने ऐसे ही खड़ा डाला हुआ है। और उसके साथ साथ जो सूखे मसाले थे, वो भी सब उसने ऐड कर दिए इसी में और उसको सौटे कर लिया है। जो प्याज वगैरह ये सब सौटे हो जाएगा, तब उसमें उसने टमाटर थोड़ा सा हल्का सौटे करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। फिर उसके बाद टमाटर को भी उसी में बड़े बड़े टुकड़े काट के वो भी एक साथ उसी में भून लिया हमने। और इसके साथ साथ हमने करीब एक किलो पनीर लिया है, क्योंकि हम लोगों का करीब सात आठ लोगों के लिए हम खाना बना रहे थे। तो एक किलो पनीर है और उसमें हमने इसको बड़े बड़े टुकड़ों में काटा हुआ है चंक्स के फॉर्म में, और उसमें कश्मीरी मिर्च और नमक थोड़ा सा मिला के उसको मिक्स करके रख दिया है मैरिनेशन के लिए। और साथ साथ पनीर सॉरी मटर हमने सफल वाली ली है तो उसको हम थौ करके थोड़ा सा बॉइलिंग टेम्परेचर पे उसको हम रख दिया है बॉईल करने के लिए। और तब तक हमारा जो मसाला था वो ठंडा हो गया है, उसको हम पीस रहे हैं। तो इसमें हमने धनिया की डंडी भी काट के डाल दी है, उसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब ये मसाला हमारा तैयार हो गया है, मटर भी हमने छान के रख लिए है। अब दोबारा से हम उसी कढ़ाई में जो फाइनली चॉप्ड अनियन था उसको हम फ्राई कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इस समय हमने ऑयल को थोड़ा सा ज़्यादा लिया है, करीब four table spoon mustard oil हमने यूज़ किया है। और जब वो अनियन थोड़ा सा ट्रांसल्यूसेंट हो जाए उस कंडीशन में फिर हमने जो हमारा पिसा हुआ मसाला था, तो क्योंकि हम उसी में सारे मसाले पिस गए हैं तो हमने ऊपर से फ्राई करने में और कुछ नहीं ऐड किया है। पीसते समय हमने तेज़पत्ता और दालचीनी निकाल दी थी, तो उसको हम बाद में इसी मसाले में फिर से ऐड कर देते हैं, थोड़ा और फ्लेवर उसमें ऐड ऑन हो जाएगा इसलिए।
अब इसमें हम थोड़ा सूखा मसाला भी ऐड कर रहे हैं। तो सबसे पहले हमने ऐड किया है सब्ज़ी मसाला, जो आ, आ, मेरी देवरानी है उसने खुद ही बनाया है घर पे। और कश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा मीट मसाला डाला है और थोड़ा किचन किंग। तो क्योंकि मीट मसाला डाला है तो किचन किंग काफ़ी कम क्वांटिटी में हमने ऐड किया है। और ये आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर और इवन अरोमा भी बहुत अच्छा आ रहा है इस समय बनते समय। काफ़ी अच्छा सा हमारा मसाला तैयार हो गया है। मेरी देवरानी जो है बहुत अच्छा खाना बनाती है, उसके आगे कोई भी रेस्टोरेंट या होटल का खाना बेकार है। अब इसमें जो हमारा मटर था, सफ़ेद वाला मटर हमने यूज़ किया था पैकेट का, ऑलमोस्ट बॉयल्ड था, हल्का कच्चा कह सकते हैं, उसको हमने पहले डाला है। जब थोड़ा सा भुन जाएगा उस कंडीशन में हम पनीर ऐड करेंगे। तो ये पनीर डाला है। पनीर क्योंकि मैरिनेटेड था ऑलरेडी तो इसमें नमक है, इसलिए जब हम इसमें नमक ऐड करेंगे सब्ज़ी में तो वो थोड़ा टेस्ट करके, नहीं तो ज़्यादा भी हो सकता है। तो इसको हमें बहुत डेलिकेटली करना है क्योंकि पनीर के टुकड़े टूट भी सकते हैं। तो थोड़ा जब भुन जाएगा तब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी है और सबसे अच्छा इसका अरोमा, बहुत बढ़िया टेस्टी सब्ज़ी बन रही है। इसको आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चावल से भी खा सकते हैं, मिस्सी रोटी के साथ भी खा सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। बहुत बढ़िया सब्ज़ी बनके तैयार है ऑलमोस्ट। तो इसको एक दो उबाल ले लेंगे हम और हमारी सब्ज़ी तैयार है। नमक हमने नहीं ऐड किया था अभी तक, तो अब हम, हमने इसको लास्ट में ऐड किया है अकॉर्डिंग टू टेस्ट, जितना रिक्वायर्ड था। अब ये सब्ज़ी हमारी ऑलमोस्ट बन गई है, थोड़ा उबाल आने पे इसमें हम हरी धनिया और अगर आप चाहें तो कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें चैनल को, और बेल आइकन भी प्रेस करें तो जो भी कोई नई रेसिपी आएगी आपको मिलती रहेगी। तो ये हमारी थाली आज की तैयार है लंच के लिए। तो मेरा एक भतीजा है, आया हुआ है वो भी पुणे से, तो उसको हम टेस्ट करा रहे हैं। तो देखते हैं कैसा बना है उसके हिसाब से।
कैसी है डम्पी? बढ़िया?
बहुत बढ़िया, बहुत डिलीशियस।
पक्का?
सही में बहुत अच्छा बना है।
तो उसको बहुत पसंद आया है। अब हम सबको सर्व करने जा रहे हैं खाना।
सबको हम सर्व कर रहे हैं, तुम खाओ आराम से।
Thank you for watching. नमस्कार।